नमस्कार दोस्तों, मैं ललित सोनी Drishti IAS की Editorial Analysis श्रृंखला में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे जम्मू एंड कश्मीर में भारत के लिए एक नई चुनौती फिर से उभर करके सामने आई है। हम बात कर रहे हैं पीर पंजाल एरिया की, द Pir Panjal Challenge। आज का आर्टिकल जो है हमने इंडियन एक्सप्रेस से लिया गया है, उसका टाइटल ही यही है, द Pir Panjal Challenge। तो ये नई चुनौती क्या है आखिर, इसके बारे में बात करेंगे कि पहले जब घाटी में हमले होते थे, आतंकवादी हमले पहले भी यहाँ हुए हैं, और अब जब इस एरिया में हमले हो रहे हैं तो इसमें क्या नया है, क्या ट्रेंड में चेंज है, उसके बारे में बात करेंगे। हम देखेंगे कि ये जो क्षेत्र है पिछले कुछ वर्षों में थोड़ा शांत था, तो अब फिर से ये आतंकवादी हमले क्यों होने लगे हैं यहाँ पे, उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो हमारा जो पूरा डिस्कशन रहेगा वो जम्मू कश्मीर में टेररिज्म और आतंकवाद को लेकर के रहेगा, और हम देखेंगे कि क्या-क्या इश्यूज है और कैसे इसको सॉल्व किया जा सकता है। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो आज के इस वीडियो की रूपरेखा, आउटलाइन कुछ इस तरीके की रहेगी। पहले हम लोग जैसे देखेंगे कि ये खबर में है क्यों, क्या न्यूज़ है, रिसेंटली वहाँ क्या इंसिडेंट्स हो रहे हैं। ठीक है, आपको पता होगा कि रजौरी में अभी आतंकवादी हमले हुए हैं, उनमें काफी हमारे जो जवान हैं वहाँ पे शहीद हुए हैं। ठीक है, फिर terrorism in Jammu and Kashmir, हम देखेंगे कि जम्मू एंड कश्मीर में टेररिज्म का क्या स्टेटस रहा है, कैसे कैसे चेंजेस वगैरह आ रहे हैं। उसके बाद देखेंगे जो थोड़ा सा मैप के ऊपर मानचित्र पे देख लेंगे कि कौन से स्थान कहाँ पे है, रजौरी पुंछ एरिया कहाँ है और क्यों इन्हीं जगहों पे ये हमले हो रहे हैं, यहाँ की ज्योग्राफी कैसी है, ये सारी बातें हम लोग मानचित्र पे करेंगे। उसके बाद पुंछ रजौरी सेक्टर में आतंकवादी गतिविधियां क्यों बढ़ रही है। पहले क्या होता था कि हालांकि इस एरिया में भी पहले ऐसी गतिविधियां होती थी, लेकिन फिर यहाँ पे शांति हो गई थी काफी टाइम के लिए, अब फिर से ये गतिविधियां हो रही है। ठीक है, जनरली जो कश्मीर का वैली क्षेत्र है वहां पे आतंकवादी गतिविधियां होती है, लेकिन अभी अगर देखेंगे तो वो अभी थोड़ा ज्यादा शांत है, और जबकि इन एरिया में ज्यादा ऐसी गतिविधियां हो रही थी। हम लोग इनके बारे में बात करेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। ठीक है, फिर पोस्ट इवेंट हैपनिंग, अभी जो ये घटना हुई है न्यूज के अंदर, उसके बाद क्या हुआ उस एरिया में। जैसे कि जब घटना हुई तो उसके बाद पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट की और कुछ सिविलियंस वगैरह को भी वहां पे इन्होंने गिरफ्तार किया, और फिर वहां पे कोई अनफॉर्चुनेट एक घटना हुई है जहां पे तीन सिविलियंस पुलिस कस्टडी में जो है मारे गए हैं। ठीक है, तो जब ये कस्टडी में ऐसी चीजें होती है तो वहां पे ह्यूमन राइट्स का सवाल आ जाता है, तो हम भी वो वाला एस्पेक्ट भी यहाँ पे कवर करेंगे। फिर आर्टिकल का जो है कंक्लूजन निकालेंगे, निष्कर्ष निकालेंगे कि आ, पूरे आ, जब हम पूरी चर्चा कर लेंगे तो मोटे मोटे तौर पर इसका क्या जो है इशू को कैसे सॉल्व किया जा सकता है। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका जो आपका एलओसी लाइन ऑफ कंट्रोल के आसपास का एरिया है। आप यहाँ पे देखेंगे कि ये कुपवाड़ा, श्रीनगर, फिर यहाँ पे बारामूला, बड़गांव, पूंछ, पुलवामा, अनंतनाग, रजौरी, ये जो उधमपुर, ये जो है, ये एरियाज जो है ये एलओसी के पास वाले एरियाज है, ठीक है। अब हमारे इंटरेस्ट के एरिया है पुंछ और रजौरी वाला सेक्टर। हालांकि अनंतनाग में भी ऐसी घटनाएं होती रहती है, लेकिन ये पुंछ और रजौरी की बात करें तो ये वाला एरिया जो एकदम पास में जो है यहाँ पे, ये एकदम पास वाला जो एलओसी को एकदम टच करने वाला एरिया है, अभी हमारी जो घटना हुई है वो रजौरी में हुई है, इस एरिया में हुई है, ठीक है। तो हम बात, ये आप देख लीजिए एक मैप पे, इसके अलावा हम लोग डिटेल में मैप आगे देखेंगे। अभी हुआ क्या है कि रिसेंटली यहाँ पे कुछ टेरर एक्टिविटी हुई, ठीक है, उसमें हमारे कुछ पांच आर्मी पर्सनल्स मारे गए, ठीक है। उसके बाद हम लोग ये देख रहे हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है इस एरिया में, जब काफी टाइम से यहाँ पे शांति थी, तो अब अचानक से ऐसा क्या हुआ जो ये आ, यहाँ पे ये गतिविधियां वापस बढ़ने लगी। The recent run of encounters in Poonch and Rajouri sector more और <clears throat> gives more losses to the army. अब जब ये हमला हुआ है तो ऑथर का यहाँ पे कहना है कि ज्यादा नुकसान भारतीय आर्मी का हुआ है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब पहले ऐसे हमले होते थे इस एरिया में, तब हमारे पास इंटेलिजेंस नेटवर्क की कमी थी, टेक्नोलॉजी भी नहीं थी, सर्वेलेंस के लिए भी बहुत आ, कम संसाधन हुआ करते थे। लेकिन ये सब अब हमारे पास है और उसके बाद अगर ऐसी एक्टिविटी होती है और हमारे जवान मारे जाते हैं तो फिर ये हमारा नुकसान है, ठीक है। इसके अलावा जहाँ पे आप बेटर टेक्नोलॉजी वगैरह के बारे में बात कर लिए, दूसरी चीज यहाँ नोटिस की गई है कि कश्मीर जोन जो वैली का क्षेत्र, जो घाटी का क्षेत्र है, वहां पे पहले ऐसे हमले होते थे, वो अब शांत है, जबकि अब ये यहाँ का एरिया जो है, जो पहाड़ी क्षेत्र है, वहां पे ऐसी घटनाएं हो रही है, ठीक है। तो ये दूसरी चीज है। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि इस महीने में जो ये घटनाएं हुई है तो ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब ये आ गया हमारा डिटेल में मैप। अब आप देखिए कि ये आपका एलओसी है और ये आसपास के एरिया, और ये हमारा एरिया ऑफ इंटरेस्ट है। अभी ये ऊपर वाला एरिया पुंछ है और नीचे वाला एरिया रजौरी है, ठीक है। अब ये जो आतंकवादी है वो इस एरिया से घुसते हैं, ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर आपको पता होगा, ठीक है। तो ये इलीगली पाकिस्तान ने ऑक्यूपाई कर रखा है। ये भारत का वो हिस्सा है जो पाकिस्तान ने गैर कानूनी तरीके से इलीगली यहाँ पे ऑक्यूपाई कर रखा है। अब उसका फायदा उठाते हुए यहाँ से ये लोग इसमें एंटर करते हैं। पहले क्या होता था कि यहाँ एंटर करते थे, फिर यहाँ पीर पंजाल पड़ता था, और फिर वहां श्रीनगर तरफ कश्मीर वैली में यहाँ जा करके ये लोग अपने गतिविधियां करते थे, आतंकवादी गतिविधियां करते थे। लेकिन आजकल ये लोग यही करने लग गए हैं, ठीक है। उसकी कुछ वजह है वो हम देखेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार देख लीजिए कि ये पुंछ, ये रजौरी आपका, और ये पीर पंजाल है। पीर पंजाल जो है हिमालय की एक आ, आप कह सकते हैं कि रेंज है, ठीक है। अब ये पीर पंजाल अगर पहाड़ी क्षेत्र है तो आपको पता होगा कि ये हिली और फॉरेस्ट वाला एरिया होगा, मतलब आप कह सकते हैं पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्र है।
ठीक है। अब जब ये पहाड़ी और जंगली क्षेत्र है तो सर्वेलेंस वगैरह में यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत होती है, पेट्रोलिंग वगैरह आसान नहीं हो जाती क्योंकि ज्योग्राफी जो है वो एडवर्स है। उसकी वजह से इसका फायदा उठाते हुए ये आतंकी जो है यहाँ से अंदर एंटर करते हैं राजौरी पुंछ में। और यहाँ पे पहले ये होता था कि ये पीर पंजाल को क्रॉस करते थे और फिर ये वैली क्षेत्र में यहाँ पे जो है अपनी गतिविधियां करते थे, ठीक है। लेकिन पहले यहाँ पे इनका एक बेस हुआ करता था, ये जो लाल यहाँ पे निशान किया गया है आप देख सकते हैं, ये पहले इनका बेस हुआ करता था सूरनकोट। अब जो ये सूरनकोट था यहाँ पे ये लोग ट्रेवल करते वक्त रुकते थे या फिर आप कह सकते हैं ट्रेवल एंड ट्रांजिट कैंप करते थे, ठीक है। और फिर पीर पंजाल को क्रॉस करके यहाँ पे अपनी गतिविधियां करते थे। लेकिन 2000 के बाद से कुछ ऐसा हुआ, 2003-4 के आसपास आप कहेंगे, 2003-4 के आसपास यहाँ पे मिलिट्री ने काफी ऑपरेशंस किए, लोकल्स ने हमारा सपोर्ट किया। उसके बाद इस एरिया को जो है बिल्कुल सैनिटाइज कर दिया गया, इसको साफ कर दिया गया। अब यहाँ पे इनका कोई बेस नहीं है, अब बेस नहीं है तो इनको ये पीर पंजाल क्रॉस करने में बहुत दिक्कत होती है, ठीक है। पहाड़ी क्षेत्र है, बर्फीला क्षेत्र है, उसके बाद जंगल है, ठीक है। दूसरी बात, जब यहाँ पे जो ये कश्मीर वाला एरिया है यहाँ पे भी हमारी सिक्योरिटी ग्रिड्स वगैरह है, इसकी वजह से यहाँ पे इनको आने में पहुंचने में बहुत दिक्कत होती है। तो इन्होंने आजकल क्या करना स्टार्ट किया कि इसी एरिया में रजौरी और पुंछ वाले एरिया में ही हमले करने स्टार्ट कर दिए, ठीक है। तो ये अब क्लियर हो चुका है कि पहले यहाँ पे क्या है कि ये पहले रजौरी पुंछ में घुसते थे, फिर पीर पंजाल को क्रॉस करते थे, सूरनकोट नाम का इनका बेस हुआ करता था, ठीक है। और उस बेस को बाद में हटा दिया गया और जिसकी वजह से ये पीर पंजाल क्रॉस नहीं कर पाते और अब ये रजौरी पुंछ के अंदर ही ये सारी गतिविधियां करते हैं। इसके और भी कारण है कि पीर पंजाल के बाद कश्मीर वैली में क्यों नहीं जा रहे हैं, क्योंकि कश्मीर वैली में अब एक नेटवर्क है, एक ग्रिड है, एक सिक्योरिटी फोर्सेस का नेटवर्क बनाया हुआ है, जिसकी वजह से वहां पे जो है काफी मुश्किल हो जाता है इनका सर्वाइव कर पाना, ठीक है। तो ये कुछ चीजें थी जो मैप पे आपको दिखानी थी। ये पीर पंजाल रेंज आपके लिए प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, रजौरी पुंछ जैसे एरिया इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। फिर एलओसी के बारे में भी सवाल पूछा जा सकता है कि इसके आसपास के कौन से एरिया है या नहीं है, ठीक है। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अब रजौरी और पुंछ सेक्टर में आतंकी हमले क्यों हो रहे हैं, मोटे मोटे तौर पे तो मैंने आपको बता दिया। एक तो वहां पे ज्योग्राफी का इशू है, ठीक है, इनका बेस कैंप जो है वो वहां से हटा दिया गया है। अब पहले क्या था कि 2000, आप कह सकते हैं कि 2000 से पहले अगर हम इधर की बात करें, 1990 के दशक में अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे बहुत सारी आतंकी गतिविधियां होती थी, टेरर एक्टिविटीज बहुत सारी होती थी, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है लोकल्स का भी थोड़ा बहुत इनको सपोर्ट मिल जाता था पहले, ठीक है। फिर 2002 के आसपास एक ऐसी घटना होती है कि यहाँ के लोकल्स ने इनको सपोर्ट करना बंद कर दिया, ठीक है, क्योंकि जो इनके कुछ ऐसे ग्रुप है यहाँ पे, जैसे हरकतुल मुजाहिदीन है, लश्कर तैयबा है, ये ग्रुप्स ने जो है यहाँ पे लोकल्स को परेशान करना स्टार्ट किया। जब लोकल्स को यहाँ पे परेशान करना स्टार्ट किया तो लोकल्स ने इनको सपोर्ट करना बंद कर दिया। अब ये लोकल्स जो है यहाँ की आर्मी को सपोर्ट करते थे, मतलब भारत की आर्मी को सपोर्ट करते थे। तो मोस्टली यहाँ पे जो गुर्जर और बकरवाल कम्युनिटी रहती थी।
ये गुर्जर और बकरवाल कम्युनिटी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। इन कम्युनिटीज ने भारत की आर्मी को सपोर्ट करना स्टार्ट किया और जैसे इन्होंने सपोर्ट करना स्टार्ट किया तो हमने यहाँ के इनके जो ये कैंप वगैरह थे, सूरनकोट वगैरह के, ये कैंप सब हटा दिए यहाँ से और इस एरिया को पूरी तरीके से सिक्योर कर दिया। ये वो टाइम है 2002 से लेकर 2005 तक का टाइम है जब बहुत सारे मिलिट्री ऑपरेशन हुए, इन लोगों को यहाँ से पूरी तरीके से हटा दिया गया, ठीक है। अब यहाँ पे एक सिक्योरिटी ग्रिड स्थापित कर दी गई थी जिसकी वजह से यहाँ कोई दिक्कत नहीं थी, हमारे जवान भी यहाँ पे डिप्लॉय किए हुए थे, ठीक है। फिर यहाँ पे ये आप देखेंगे कि 2005 से लेकर के 2019 तक का जो ये टाइम है ये लगभग वो टाइम है जहां पे यहाँ पे पीस थी, शांति थी, ठीक है। फिर 2019 के बाद क्या होता है कि हमने यहाँ पे 370 को एब्रोगेट किया, कश्मीर का स्पेशल स्टेटस जो था वो हटा दिया, तो ये एक ट्रिगर की तरह काम करता है। दूसरा कि यहाँ पे जो है आप देखें कि 2017 में डोकलाम का इशू होता है, ठीक है। डोकलाम इशू मतलब चाइना के साथ अग्रेशन हुआ हमारा, ठीक है, एक ये। दूसरा एक इशू होता है गलवान वाला। अब ये जो इशू है आपके, ये कहाँ हो रहे हैं, ये एलएसी पे हो रहे हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे हो रहे हैं, जो कि चाइना के साथ हम लोग साझा करते हैं। अब जब ये एलएसी पे इशू होने लगे तो यहाँ पे जो फोर्सेस डिप्लॉय की गई थी उनको वहां शिफ्ट कर दिया गया, वहां रीडिप्लॉय कर दिया गया। जब वहां रीडिप्लॉय किया तो यहाँ पे एक थोड़ा सा वैक्यूम हुआ, नो डाउट हमारे फोर्सेस यहाँ पे थे, लेकिन जब हम लोग फोकस किसी और एरिया पे कर रहे थे तो यहाँ पे इनको एक अपॉर्चुनिटी भी मिल गई, ठीक है। फिर 2019 में हमने जो है आर्टिकल 370 हटा दिया तो इनको थोड़ा सा एक ट्रिगर का वाला पॉइंट मिल गया। उसके बाद से यहाँ पे फिर से थोड़े थोड़े हमले होना स्टार्ट हुए, ठीक है। अब यहाँ पे इसमें दिया हुआ है इस आर्टिकल में कि कश्मीर वाला जो वैली क्षेत्र है वहां पे ये लोग नहीं पहुंच पा रहे हैं क्योंकि वहां पे आप कह सकते हैं काउंटर इन्फिल्ट्रेशन की घुसपैठ करने के खिलाफ वहां पे काफी जो है ग्रिड स्थापित किया गया है। काउंटर टेररिज्म मतलब घुसपैठ को और आतंकवाद को काउंटर करने के लिए यहाँ पे एक ग्रिड बनाया हुआ है। ग्रिड का मतलब एक नेटवर्क बनाया हुआ है, ठीक है। और जहां पे हमारे डिफेंस के जो प्लान है वो काफी अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं, ठीक है। तो उसकी वजह से इनके प्रॉक्सी ऑपरेशन मतलब आतंकी हमले जो है यहाँ पे ठीक से हो नहीं पाते, इनका काम जो है यहाँ बंद नहीं रहा, दाल नहीं गल रही इनकी। तो उसकी वजह से इन्होंने क्या किया, रजौरी पुंछ सेक्टर जो पास में ही पड़ता है, इसका हिस्ट्री था लोकल्स का सपोर्ट का, तो इन्होंने वो उसको यूटिलाइज करना शुरू किया और वहां पे छोटे मोटे हमले करने स्टार्ट किए, ठीक है। अब हम ये देख रहे हैं कि पहले जब इनको लोकल्स का सपोर्ट था, फिर लोकल्स ने भारत की आर्मी का सपोर्ट किया, तो अब वापस ऐसा क्या है कि लोकल्स हमारा सपोर्ट क्यों नहीं कर रहे, ठीक है। उसका रीजन है कि मैंने आपको दो कम्युनिटीज बताई थी, गुर्जर और बकरवाल। अब 2006 में फॉरेस्ट राइट एक्ट आता है। फॉरेस्ट राइट एक्ट के अंदर जो ये कम्युनिटीज हैं जो रहती है जंगलों वगैरह में, तो उनके राइट्स के बारे में बात किया है। उसकी वजह से इन लोग के बीच में आपस में ही कुछ इश्यूज हो गए हैं, ठीक है। ये दोनों कम्युनिटीज आपस में लड़ने वड़ने लगी, एक इशू ये हो गया, ठीक है। दूसरा हो गया एम्प्लॉयमेंट का इशू।
एम्प्लॉयमेंट का इशू हुआ तो इन लोग को एरिया छोड़ करके बाहर जाना पड़ा बाकी एरियाज में जहां पे इनको रोजगार मिल सके, ठीक है। तो उसकी वजह से, और तीसरा है डेवलपमेंट का इशू, जब डेवलपमेंट नहीं है तो ये लोग बाहर जाने लगे और उसकी वजह से एक रिजेंटमेंट आ जाती है, ठीक है। तो इसकी वजह से अभी हम जो है वो लोकल्स का सपोर्ट धीरे धीरे कम हो गया है वहां पे, ठीक है। तो ये वजह है जिसकी वजह से ये रजौरी पुंछ के अंदर फिर से ये इशू स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे एक गुज्जर कम्युनिटी के बारे में मेंशन किया हुआ है, लेकिन इसके अंदर एक और कम्युनिटी है गुज्जर और बकरवाल, ठीक है। तो ये हो गई बात एक। इसका एक और फैक्टर है, दूसरा फैक्टर जो मैंने बताया कि एलएसी के ऊपर जो है डिप्लॉयमेंट्स हो गई। तो देखिए आप कि आर्मी रीडिप्लॉयमेंट हुआ मई 2020 ऑनवर्ड जो है लद्दाख सेक्टर काफी एक्टिवेटेड था, तो हमने डिप्लॉयमेंट वहां करना स्टार्ट किया। इसकी वजह से यहाँ पे थोड़ा डाइल्यूशन हो गया है, आप कह सकते हैं कि कमी आ गई डिप्लॉय डिप्लॉयटेशन में, ठीक है। जो ये राष्ट्रीय राइफल ट्रूप्स होते थे जो यहाँ पे रजौरी पुंछ सेक्टर में डिप्लॉय किए गए थे, उनको हालांकि डिस्टर्ब नहीं किया गया, लेकिन फिर भी थोड़ा फोकस कम होने की वजह से यहाँ पे डाइल्यूशन आ गया, ठीक है। ये आपका दूसरा फैक्टर था जिसकी वजह से यहाँ पे ये हमले होने लगे, ठीक है। इसके अलावा और भी अलग अलग कारण है, जैसे स्मार्टफोन तकनीक का यूज, ठीक है। अब यहाँ पे ये लोग स्मार्टफोन्स वगैरह को यूज करते हैं, व्हाट्सएप जैसी चीजें आ चुकी है, डार्क वेब जैसी चीजें आ चुकी है, ठीक है। तो इन लोग के लिए कम्युनिकेशन थोड़ा ईजी हो जाता है, ठीक है। एक ये फैक्टर हो गया। दूसरा, शहरी इलाकों से छोटे छोटे समूहों में संचालन। पहले क्या होता था कि इनका जो मेन बेस होता था वो पीओके या फिर उस पार होता था, और उसकी वजह से इन लोग को कम्युनिकेशन करने में दिक्कत होती थी। लेकिन इन्होंने अब छोटे छोटे ग्रुप जो है शहरों में छोड़ रखे हैं, जैसे रजौरी, पुंछ, अनंतनाग, ऐसे एरिया में छोटे छोटे ग्रुप बना रखे हैं। अब इन छोटे छोटे ग्रुप्स पे जो है शक भी नहीं किया जाता, ठीक है, क्योंकि अगर आप बहुत सारे ग्रुप में, बड़े ग्रुप में रह रहे हैं तो पता चल जाता है, ठीक है। अगर आपका कोई बेस कैंप वगैरह है तो पता चल जाता है, लेकिन अगर आप छोटे छोटे पॉकेट्स में रह रहे हैं तो ये पता नहीं चलता। उसकी वजह से यहाँ पे ये स्लीपर सेल वाला इशू भी काफी हो गया, ठीक है। और उनको अब ये धीरे धीरे रीएक्टिवेट करने का भी काम करेंगे, ठीक है। उसके अलावा एलओसी से एलएसी की ओर सैनिकों की तैनाती जो हमने डिस्कस किया अभी। फिर रजौरी क्षेत्र में उग्रवाद विरोधी ग्रिड को कमजोर किया गया, ठीक है। जब वहां से रीडिप्लॉयमेंट करते हैं, वहां से सेना का कुछ हिस्सा हटा करके कहीं और डालते हैं, फोकस वो कम होता है, तो वो जो ग्रिड है आपका धीरे धीरे कमजोर हो जाता है, ठीक है। फिर स्थानीय लोगों का समर्थन में कमी, ठीक है। मैंने आपको ये रीजन बताया कि इनके समर्थन में कमी क्यों आई है, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट का इशू हो गया, फॉरेस्ट राइट एक्ट को लेकर के इनके आपस में कुछ जो है मतभेद हो गए, ठीक है। तो इन सब चीजों की वजह से यहाँ पे थोड़ा समर्थन में कमी आती है। स्लीपर सेल का पुनरुत्थान या फिर आप कह सकते हैं रिवाइवल ऑफ स्लीपर सेल। इसके अलावा ड्रग्स, ड्रग्स एक बहुत बड़ा इशू है। ड्रग्स क्या होता है, जनरली फाइनेंस वगैरह के लिए लोग यूज करते हैं ड्रग्स का, और फिर यहाँ के जो नौजवान हैं उनको जो भटकाने के लिए ड्रग्स का काफी यूज करते हैं, ठीक है। तो ये सारी वजह है जिनकी वजह से ये सारी एक्टिविटीज अब वापस रिवाइव हो रही है, ठीक है।
अब थोड़ा बढ़ते हैं आगे, फिर पोस्ट इवेंट हैपनिंग। यहां तक तो हमने बात की टेररिज्म की, कि जो है आतंकवादी गतिविधियों से कैसे हम लोग परेशान हैं। अब एक नया एक्टिविटी जो अभी रिसेंटली न्यूज में हुआ वो ये हुआ कि जैसे ये इवेंट होता है, ये आतंकी हमला होता है, हमारे जवान मारे जाते हैं, तो फिर नो डाउट जो पुलिस है वो काफ़ी एक्टिव हो जाती है, वहाँ की जो डिफेंस फोर्सेज हैं वो काफ़ी एक्टिव हो जाती है, और फिर वहाँ पे कुछ लोगों को शक के बिना पे गिरफ्तार किया जाता है, उनमें कुछ सिविलियंस रहते हैं और कुछ आठ लोगों को गिरफ्तार किया, उनमें से पांच लोग जो है घायल हो जाते हैं और तीन लोगों की कस्टडी में मृत्यु हो जाती है। अब जब कस्टडी में मृत्यु हो जाती है तो फिर ह्यूमन राइट्स का इशू इन्वॉल्व होता है। इसके अलावा भी इस पे आपको ये कुछ ऐसा इशू है जो जिसपे इंक्वायरी होनी भी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे ऑथर ये बात कर रहा है कि three local civilians have died under the questionable and suspicious circumstances, मतलब कि वो आपको ऐसे आ, कह सकते हैं कि कुछ ऐसी परिस्थितियों में उनका मरना हुआ जो कि एक हमारे लिए आ, शंका का विषय हो जाता है, या फिर आप कह सकते हैं कि एक क्वेश्चनेबल प्रश्न किया जा रहा है उनके ऊपर, ठीक है। हालांकि जो हमारी आर्मी है उसको हमेशा इथोस के लिए जाना गया है, उनके एथिकल कंडक्ट के लिए जाना गया, उनके डिसिप्लिन के लिए जाना गया है, लेकिन यहाँ पे गलती हुई है। अगर अगर यहाँ पे मान लीजिए कि गलती हुई है तो इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट थिंग है कि आपको यहाँ पे अगर if the mistake has happened तो फिर यहाँ पे इंक्वायरी होनी चाहिए, ठीक है, और सूटेबल डिसिप्लिनरी एक्शन यहाँ पे उनके खिलाफ होना चाहिए, ठीक है। ये तो हो गया एक फ्रंट। दूसरा कि अब लोकल के साथ क्या इमीडिएटली आप क्या करेंगे, क्योंकि जब ऐसी घटना होती है तो वहां की जो आबादी होती है, जो वहां के रहने वाले लोग होते हैं, उनके बीच में एक रिजेंटमेंट आ जाता है, उनके अंदर एक आक्रोश आ जाता है। तो वहां पे आपको ये करना होगा कि आपके आपको उनके इमोशंस को एड्रेस करना होगा। कैसे करेंगे कि आप उनसे जाके बातचीत करेंगे, उनके साथ आप पर्सनल और डायरेक्ट कांटेक्ट बनाने की कोशिश करें, इंटरेक्शन करेंगे, उनको बताएंगे कि कैसी परिस्थितियों में ये चीज हुई है, आगे से ऐसी चीजें नहीं होगी, ठीक है। Its effect on the valley must not be underestimated. जो ये चीज हुई है इसका इफेक्ट अंडर एस्टिमेट नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि ऐसी चीजें आपको जैसे बताया कि पहले यहाँ पे लोकल्स जो है सपोर्ट करते थे टेररिस्ट का, अगर बाई चांस, तो अगर ऐसी एक्टिविटीज होंगी तो हो सकता है कि फिर से वो रिजेंटमेंट आ जाए, ठीक है। तो इसलिए हमारे लिए बहुत जरूरी हो जाता है कि उस रिजेंटमेंट को नहीं आने देना है, उनसे जाके बातचीत करके इस इशू को सॉल्व करना है, और अगर यहाँ गलती हुई है तो डिसिप्लिनरी एक्शन लेना है, ठीक है। ये हो गई ये ह्यूमन राइट्स वाले एस्पेक्ट को लेकर के बात। अब आ जाता है कंक्लूजन पे, इसका क्या निष्कर्ष रहता है। अब जो ये आतंकवाद है और ये उग्रवाद है, इनकी जो सोल्यूशन, इनके समाधान है, वो सिलोज में नहीं मिलते, अलग अलग जगह से नहीं मिलेंगे। आपको सारी चीजों को एक साथ देखना होगा। अगर हम बात करें कि सिक्योरिटी फोर्सेस की बात कर लें, या फिर जो टेक्निकल एडवांसमेंट हो रहा है, जैसे मान लीजिए व्हाट्सएप वगैरह है या इंटरनेट है, उसकी वजह से जो इश्यूज हो रहे हैं, या फिर रीडिप्लॉयमेंट की वजह से इशू हो रहे हैं, गवर्नेंस की वजह से इशू हो रहे हैं, डेवलपमेंट की वजह से इशू हो रहे हैं, एम्प्लॉयमेंट की वजह से इशू हो रहे हैं, इन सारी चीजों को एक साथ देख करके आपको एक सॉल्यूशन बनाना होगा, एक होलिस्टिक कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन बनाना होगा, ठीक है। आइए देखते हैं, आतंकवाद और उग्रवाद से जुड़ी चुनौतियों का समाधान साइलो में नहीं मिलता। साइलो मतलब अलग अलग कंपार्टमेंट में नहीं मिलेगा, ठीक है, आपको एक साथ देखना पड़ेगा।
आतंकवाद के मुद्दे के बहुआयामी कारण होते हैं, बहुत सारे कारण हैं जो कि हमने डिस्कस किए, ठीक है। और इसके लिए मानवाधिकार संबंधी पहलू पहलुओं का सम्मान करते हुए, ह्यूमन राइट्स का रेस्पेक्ट करते हुए आपको सुशासन, गुड गवर्नेंस, विकासात्मक डेवलपमेंटल जो कंसिडरेशन होती है और सुरक्षा संबंधी विचारों सहित एक व्यापक दृष्टिकोण की आवश्यकता है, एक कॉम्प्रिहेंसिव जो अप्रोच है उसकी जरूरत, ठीक है। तो आपको सारी चीजों को एक साथ देखते हुए, एक व्यापक दृष्टिकोण लेते हुए आपको एक अप्रोच बनानी होगी जो इन सब चीजों को टारगेट करे और टेररिज्म को इस एरिया से खत्म करे, ठीक है। अब इसी के साथ मैं आज के इस वीडियो को विराम देता हूं, फिर मैं मिलूंगा आपसे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए have a good day, thank you.